नमस्कार, eBSc पर सभी बंधुओं को नमस्कार। BSc 3rd Year के Maths चल रही है अपना लेक्चर नंबर 9। इसमें चल रहा है अपने पेपर नंबर 3। पेपर नंबर 3 चल रहा है। पेपर 3 में अपने बुक चल रही है numerical analysis, numerical analysis चल रही है। तो आज हम पढ़ेंगे न्यूटन का अन्वय अंतर। कल हमने अंतरकलन सूत्र पढ़ा था, आज हम न्यूटन का अन्वय अंतर सूत्र और न्यूटन ग्रेगरी अग्र अंतर्वेशन सूत्र दो चीज पढ़ेंगे। तो पहला है अपने पास न्यूटन का अन्वय अंतर सूत्र। न्यूटन का अन्वय अंतर सूत्र क्या होता है, तो उसके दो फॉर्मूले हैं, वो देखिए। डेल की power n F A equal to F A plus N H minus N C one F A plus N minus one गुणा H plus N C two F A plus N minus two गुणा एच। ऐसे चलते हुए जाएंगे अपन, लास्ट में लिखेंगे माइनस का 1 की पावर एन एफ ए। ठीक है, या एक फॉर्मूला ये है और दूसरा फॉर्मूला अपने पास बनता है इसी का ही, F A plus N H बराबर F A plus N C one del F A plus N C two del two F A. ऐसे चलते हुए अपने पास बनेगा एन सी एन तक, क्या बनेगा, डेल की पावर एन एफ ए। ठीक है, हाँ ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले हैं न्यूटन का अन्वय अंतर सूत्र का। इस पर अपन एक दो क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद एग्जाम्पल करेंगे। <clears throat> ठीक है, और उसके बाद में अपने दूसरा फॉर्मूला आता है न्यूटन ग्रेगरी अग्र अंतर्वेशन सूत्र, जो कि समान अंतराल द्वारा अंतर्वेशन में काम आएगा। तो हम दूसरे फॉर्मूला की ओर बढ़ रहे हैं। न्यूटन ग्रेगरी, न्यूटन ग्रेगरी अग्र अंतर्वेशन सूत्र।
तो इसका फॉर्मूला देखिए दोस्तों, F A plus M H equal to F A plus M del F A, ठीक है, प्लस एम गुणा M minus one upon factorial two del two F A plus M गुणा M minus one M minus two तक जाएंगे upon factorial three del three F A. फिर प्लस में चलते हुए अपन यहाँ तक जाएंगे, एम गुणा M minus one M minus two चलते हुए M minus N minus one की बार upon factorial N into del की पावर एन एफ ए। मतलब यहाँ पे एफ ए है और यहाँ पे एम डेल एफ ए है, ठीक है। एम के नीचे फैक्टोरियल एक है, एम गुणा M minus one upon factorial two, factorial two है तो उससे एक कम आएगा माइनस वन में। यहाँ पे एम फैक्टोरियल थ्री है तो यहाँ पे आएगा एम माइनस टू तक, ठीक है। फिर एन फैक्टोरियल है तो एन माइनस वन तक आएगा ऊपर एम में। अब देखिए एच बराबर इसमें क्या होता है, एच बराबर होता है इस क्वेश्चन में, इस फॉर्मूले में अंतराल का मतलब होता है एच, ए होता है मूल बिंदु और ए प्लस एम एच क्या होता है, जो हम क्वेश्चन में ज्ञात करेंगे, जो ज्ञात करना है। ए प्लस एम एच आएगा जो ज्ञात करना है। अब इन दो फॉर्मूले के अपन एग्जाम्पल्स करेंगे, तो चलिए अपने नोट्स की तरफ और एग्जाम्पल्स स्टार्ट करते हैं। तो एग्जाम्पल कर रहे हैं अपन स्टार्ट। न्यूटन का अन्वय अंतर सूत्र मैंने दो फॉर्मूले बताए थे, बुक में एक ही है, ठीक है। तो अब इस पे क्वेश्चन कर ले, ये न्यूटन ग्रेगरी का फॉर्मूला है और ये डिराइव किया हुआ है। इस फॉर्मूले को अपन डिराइव बाद में करेंगे, पहले क्वेश्चन करेंगे, समझेंगे फॉर्मूले को और उसे याद रखने की ट्रिक को भी समझेंगे। एग्जाम्पल, एक राष्ट्र की जनसंख्या निम्न सारणी द्वारा दी गई है। वर्ष दे रखा है, जनसंख्या दे रखी है उन्नीस सौ इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी, तीन सौ बावन, चार सौ पाँच, चार सौ तिहत्तर और पाँच सौ चौपन। यदि जनसंख्या वृद्धि पर इसी दर से हो, जनसंख्या वृद्धि इसी दर से हो, ठीक है, तो दो हज़ार ग्यारह में जनसंख्या क्या होगी? दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या पूछी है अपन अपने को। <clears throat> तो सबसे पहले अपन देखेंगे कि ए प्लस एम एच का मान तो हो गया दो हज़ार ग्यारह, जो ज्ञात करना था वो फॉर्मूले में था ए प्लस एम एच, वो हो गया दो हज़ार ग्यारह। उसके बाद में ए का मान हो गया अपने पास, ए का मान हो गया उन्नीस सौ इक्यावन, ये रहा उन्नीस सौ इक्यावन हो गया ए का मान, ठीक है। अब एच का मान ज्ञात करना है, एच होता है अंतराल, अंतराल कितना है भाई, उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ में दस है, दस का अंतर होता है, इकसठ से इकहत्तर में दस का अंतर होता है। अंतराल ज्ञात करने के लिए सभी में अंतर ज्ञात करेंगे, तो इसका अंतर आ रहा है उन्नीस सौ इक्यावन और इकसठ में दस अंतर आ रहे हैं, इकसठ इकहत्तर से दस है, इकहत्तर से इक्यासी दस है, तो अंतराल आ गया दस। यहाँ तक सभी को समझ में आ गया होगा। यहाँ अंतर का यहाँ अंतर का अंतराल एच बराबर दस है तथा माना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन मूल बिंदु है, अर्थात ए बराबर उन्नीस सौ इक्यावन, एच बराबर दस। अब यदि ए प्लस एन एच दो हज़ार ग्यारह है, ए प्लस एन एच को दो हज़ार ग्यारह मान लिया तो एन का मान ज्ञात कर सकते हैं। ए का मान अपन अपने पास है और एच का मान अपने पास है, तो वो दोनों मान रखेंगे। उन्नीस सौ इक्यावन हो गया ए का मान प्लस एन गुणा एच का मान है दस बराबर दो हज़ार ग्यारह, तो एन का मान आसानी से ज्ञात कर लेंगे, जो आएगा छः, एन का मान आ गया छः। अब हम अंतर सारणी बनाएंगे। जो विद्यार्थी नए हैं वो पिछले वीडियो को ज़रूर देखें, उसमें अंतर सारणी बनानी बताई हुई है, इस वीडियो में और बता दूंगा। <clears throat> देखिए यहाँ पे वर्ष एक्स, यहाँ पे वाई का मान आता है, यहाँ पे डेल वाई पहले अंतर का मान, यहाँ पे डेल टू वाई दूसरे अंतर का मान, यहाँ पे डेल थ्री वाई तीसरे अंतर का मान। ये जब तक चलेंगे तब तक कि लास्ट में एक संख्या नहीं बच जाए। एक संख्या डेल थ्री वाई पर आ रही है तो यहाँ पे डेल थ्री वाई पर रोक दिया। अगर एक संख्या आगे आती del four y, del five y, del six y, तो वहाँ तक चलते। <clears throat> तो यहाँ देखिए एक्स का मान दिया हुआ उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी को इस प्रकार से लिखने हैं। उसके बाद में y बराबर एफ एक्स यानी y का मान है वो यहाँ पे लिखना है। Y में है तीन सौ बावन, चार सौ पाँच, चार सौ तिहत्तर, पाँच सौ चौपन, ठीक है। अब पहला अंतर निकालेंगे अपन, तो चार सौ पाँच में से तीन सौ बावन घटाएंगे और आएगा तिरपन, तो हो जाएगा वो पहला अंतर, यानी डेल वाई उन्नीस सौ अट्ठारह सौ उन्नीस सौ इक्यावन है, उन्नीस सौ इक्यावन का पहला अंतर आ गया डेल वाई, ठीक है, तिरपन आ गया। फिर चार सौ तिहत्तर में से चार सौ पाँच घटाएंगे अड़सठ, पाँच सौ चौपन में से चार सौ तिहत्तर घटाए इक्यासी, यहाँ लिख दिया। डेल वाई के तीन मान आ गए। उसके बाद डेल टू वाई मान निकालेंगे इसी प्रकार से ही, तो अड़सठ माइनस तिरपन पंद्रह, इक्यासी माइनस अड़सठ तेरह, डेल टू वाई के मान। फिर डेल थ्री का मान तेरह माइनस पंद्रह यानी माइनस का दो आया डेल थ्री का मान। अब देखिए अग्र अंतर सारणी में अंतर सारणी तो बना ली, अब <clears throat> फॉर्मूला लगाना है अग्र वाला, तो अग्र अंतर सारणी में ऊपर से नीचे की ओर चलेंगे। हमें ये तीन मान काम में लेने हैं फॉर्मूले में, तो ऊपर से नीचे की ओर आ रहे हैं, तीन मान काम में लेंगे। एक तिरपन, तिरपन को बोलेंगे डेल वाई उन्नीस सौ इक्यावन, पंद्रह को बोलेंगे डेल टू वाई उन्नीस सौ इक्यावन और माइनस दो को बोलेंगे डेल थ्री वाई उन्नीस सौ इक्यावन। फॉर्मूला कौन सा लगाना है? फॉर्मूला लगाना है न्यूटन का अन्वय अंतर सूत्र।
F A plus N H बराबर F A plus N C one del F A plus N C two del two F A S शून्य N C N del N F A. अब इसमें सभी का मान रख देना है। ए प्लस एन एच का मान ऊपर हमारे पास था 2011, ए का मान हमारे पास था कितना था उन्नीस सौ इक्यावन, एच का मान था दस, एन का मान अपन ने निकाल लिया था छः, तो वो सभी मान इस फॉर्मूले में रखने हैं। Y A plus N H बराबर वाई ए। अब मैंने दो फॉर्मूले लिखाए थे, अब दूसरा फॉर्मूला भी लिख दिया यहाँ पे। Y A plus N H बराबर Y A plus N C one del Y A plus N C two del two Y A plus N C three del three Y A S शून्य N C N del N Y A. अब मान रखने पर सभी के मान रख देंगे तो ए प्लस एन एच दो हज़ार ग्यारह था, ए था उन्नीस सौ इक्यावन, एन का मान था छः, सी वन डेल वाई ए का मान उन्नीस सौ इक्यावन प्लस छः C two del two Y उन्नीस सौ इक्यावन, इस प्रकार से मान सारे रख दिए। अंतर सारणी में जितने मान आए उतने तक फॉर्मूला में ये यूज़ लेने हैं, यानी डेल थ्री वाई तक अपने मान आया था उन्नीस सौ इक्यावन का, तो वहाँ तक ये फॉर्मूला चलाना है, आगे नहीं चलाना है। अब सभी के मान यहाँ पे रख देंगे। वाई उन्नीस सौ इक्यावन का मान था तीन सौ बावन प्लस, अब देखिए छः सी छः सी एक, इसका मान अगर आपको निकालना आता है तो बढ़िया बात है, अगर नहीं आता है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं बता दूंगा। तो इसका मान आएगा छः गुणा डेल वाई उन्नीस सौ इक्यावन का मान है तिरपन, छः सी टू का मान कितना है पंद्रह आया, और डेल टू वाई उन्नीस सौ इक्यावन का सारणी से मान उठाया पंद्रह, छः सी थ्री का मान आया बीस और डेल थ्री वाई उन्नीस सौ इक्यावन का मान सारणी से उठाया माइनस दो। अब सभी की गुणा माइनस जोड़ भाग जो भी हो रहा है वो कर देंगे तो वाई दो हज़ार ग्यारह का मान आएगा आठ सौ पिचासी, अतः दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या आठ सौ पिचासी लाख होगी। ये इसका उत्तर हुआ। तो इस प्रकार से न्यूटन का अनुवांतर का प्रयोग करना है। अगला एग्जाम्पल देखिए, निम्नतम घात का बहुपद ज्ञात कीजिए जो निम्न मान ग्रहण करता है। निम्नतम मान का बहुपद ज्ञात करना है इसमें। ये क्वेश्चन बहुत अलग है और एग्जाम्पल से इस पहले चैप्टर में आपको पढ़ने में समझने में थोड़ा जोर लगेगा क्योंकि इसके एग्जाम्पल हार्ड है और एक्सरसाइज इजी है, और बाकी आगे वाले सारे चैप्टर है वो पाँच छः सात चैप्टर है वो सभी इजी है। तो एग्जाम्पल्स को समझने में थोड़ा जोर लगाइएगा और फॉर्मूले एक बार याद कर लीजिए, उसके बाद आगे छः सात चैप्टर में वही काम आने वाले हैं।
अब एक देखिए अपने पास ये साइंटिफिक कैलकुलेटर होता है, तो वो सभी के पास होना चाहिए। इसे ऑन करते हैं ऑन वाले बटन से और ऑफ करते हैं शिफ्ट शिफ्ट और एसी को दबाने से ये ऑफ हो जाता है। तो इसका प्रयोग हम अंतर सारणी बनाने में करेंगे, यानी अभी तो मान छोटे आ रहे, आगे जाके बड़े बड़े मान आएंगे तो उनका प्रयोग इस कैलकुलेटर से करेंगे। और इस कैलकुलेटर का उपयोग हमें पेपर में भी करने दिया जाता है। निम्नतम घात का बहुपद ज्ञात कीजिए जो निम्न मान ग्रहण करता है। एक्स और एफ एक्स के मान दिए हुए जीरो एक दो तीन चार पाँच और जीरो तीन आठ पंद्रह चौबीस और पैंतीस। ठीक है, एक्स के मान लगा दिए, एफ एक्स के मान लगा दिए, यानी वाई के लिख दिए यहाँ पे सभी। और उसके बाद अंतर निकालने शुरू कर दिए। या तो लास्ट में अंतर आएंगे सभी बराबर तो वहाँ तक रोक देना है, या शून्य तक रोक देना है, या लास्ट में एक एक मान आएगा वहाँ तक रोक देना है। अंतर सारणी उतने तक ही बनानी है। तो पहला डेल एफ एक्स का मान है तीन माइनस जीरो तीन, आठ माइनस तीन पाँच, पंद्रह माइनस आठ सात, चौबीस माइनस पंद्रह नौ, पैंतीस माइनस चौबीस ग्यारह। डेल टू एफ एक्स का मान देखो पाँच माइनस तीन दो, पाँच सात माइनस पाँच दो, नौ माइनस सात दो, ग्यारह माइनस नौ दो। डेल थ्री एफ एक्स का मान दो माइनस दो जीरो, दो माइनस दो जीरो, दो माइनस दो जीरो, शून्य तक आ गया, रोक दिए इसे। अब फॉर्मूला लगाएंगे न्यूटन ग्रेगरी अग्र अंतर सूत्र। अग्र अंतर सूत्र नहीं है, न्यूटन का अन्वांतर सूत्र। अन्वांतर लगाएंगे F A plus N H बराबर F A plus N C one del F A plus N C two del two F A plus S one N C N del N F A. तो ए इसमें जीरो दे रखा है, सारणी से पता कीजिए ए और एच का मान पता कीजिए। ए का मान है जीरो, एच का मान कितना, अंतर कितना, इसमें एक है, इसका एक है, इसका एक है और इसका एक है, अंतर इसका एक है, तो एच का मान भी एक होगा। अब इसमें एक चेंजिंग चेंजिंग करनी है फॉर्मूले, एन की जगह एक्स प्रतिस्थापित करेंगे। तो यहाँ पे सभी के मान पुट कर दिए, तो एफ जीरो प्लस एक्स बराबर F zero plus X C one del F zero plus X C two del two F zero plus zero. ठीक है, एफ एक्स बराबर एफ जीरो का मान है शून्य, शून्य दे रखा है, सारणी से उठाइए इसका मान, और एक्स सी वन का मान आएगा फैक्टोरियल एक्स बटा एक्स माइनस वन फैक्टोरियल, ठीक है, गुणा डेल एफ जीरो का मान है तीन। अग्र अंतर सारणी, अभी ये सारणी बनाएंगे उसमें अग्र वाला फॉर्मूला काम में नहीं लेंगे, लेकिन इसके इसकी सारणी से जो मान उठाएंगे डेल एफ जीरो का, डेल टू एफ जीरो का, वो ऊपर से नीचे की ओर उठाएंगे, यानी डेल एफ जीरो का मान जीरो, यानी एफ जीरो का मान जीरो हो गया, और डेल एफ जीरो का मान तीन है, डेल टू एफ जीरो का मान दो है, डेल थ्री एफ जीरो का मान जीरो है।
तो यहाँ पे डेल एफ जीरो का मान है तीन, ठीक है, और एफ जीरो का मान जीरो था, डेल एफ जीरो का मान तीन है, डेल टू एफ जीरो का मान दो है और डेल थ्री एफ जीरो का मान जीरो है। अब ये आगे वाले सोल्व किए हैं, एक्स सी वन सोल्व किया है फैक्टोरियल एक्स बटा x minus one factorial, x C two factorial x बटा x minus two into two factorial. अब ऊपर देखिए एक्स दिया हुआ है तो एक्स को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, एक्स गुणा एक्स माइनस वन फैक्टोरियल बटा x minus one factorial, x minus one factorial cut जाएगा ऊपर नीचे ऊपर नीचे से, प्लस दो और दो फैक्टोरियल कट जाएगा क्योंकि इनके मान बराबर होते हैं, दो फैक्टोरियल का मान हो तो दो गुणा एक। एक्स फैक्टोरियल है तो एक्स फैक्टोरियल को अपन इस बार एक्स माइनस टू तक खींचे खींच लेंगे। देखिए x, x minus one, x minus two, ठीक है, एक्स में से एक कम, एक्स में से दो कम, यानी एक्स तो बड़ा है इसलिए एक्स में से ये कर दिए, ठीक है, x minus two factorial cut गया, ऊपर बचा तीन एक्स और plus x, x minus one बच गया, ये लिख दिया। अब इसे सॉल्व कर देंगे गुणा करा के तो x square plus two x अपना बहुपद आ जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, आगे अपन और करेंगे क्वेश्चन। धन्यवाद।